नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका jankibaat में।
आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। देश में कोरोना की जिस तरह से रफ्तार बढ़ रही है उसे देखते हुए अब वैक्सीनेशन अभियान भी तेज कर दिया गया और आज से 4 बजे से 18 साल के ऊपर के सभी लोगों के लिए वैक्सीनेशन के लिए रजिस्ट्रेशन भी शुरू हो गया है। जिस तरह से देश में कोरोना के मामले बहुत ज़्यादा सामने आ रहे थे उसे देखते हुए ये वैक्सीनेशन अभियान पिछले जितने महीने से चल रहा था उसे तेजी लाने के लिए अब 1 मई से सभी 18 साल से ऊपर के लोगों को वैक्सीन लगाई जाएगी, इसीलिए रजिस्ट्रेशन भी शुरू हो गया है। ऐसे में अब कुछ घंटे बाद ये पता चल जाएगा कि कितने लोगों ने रजिस्ट्रेशन कराया वैक्सीन लगाने के लिए। लेकिन जिस तरह से मामले कोरोना के बढ़ते जा रहे हैं, उम्मीद है कि वैक्सीनेशन जब 18 साल से सभी ऊपर के लोगों को लगेगी तो हो सकता है संक्रमण की दर जो है वो कहीं ना कहीं कम होती नजर आएगी। लेकिन जिस तरह से कहा जा रहा है कि वैक्सीन 18 साल से ऊपर के लोगों को 1 मई से लगनी शुरू होगी, लेकिन उसके बाद ऐसे तमाम सवाल सामने आ रहे हैं। कई राज्य सरकारें ऐसे सवाल उठा रही हैं कि हमारे राज्य में वैक्सीन उपलब्ध नहीं है पर्याप्त मात्रा में, क्यों कि 18 साल से ऊपर के लोगों को हम 1 मई के बाद वैक्सीन लगा सके। लेकिन वहीं केंद्र सरकार की बात करें तो केंद्र सरकार लगातार ये कहती नजर आ रही है कि हम हर राज्य सरकार को बराबरी की वैक्सीन दे रहे हैं ताकि 18 साल से ऊपर के जब सभी लोगों का वैक्सीनेशन अभियान शुरू होगा 1 मई से तो सभी लोगों को वैक्सीन जो है पर्याप्त मात्रा में लगाई जा सके। क्योंकि पिछले कुछ समय से ऐसी खबरें भी सामने आ रही थी कि कई सारे सेंटर्स ऐसे थे, कई राज्यों में ऐसी जगह खबरें आई थी कि कई सारे वैक्सीन सेंटर्स पे लोग लाइन में खड़े हो रहे थे, लेकिन वहां पर वैक्सीन की डोज जो है वो खत्म हो रही थी। इसीलिए केंद्र सरकार अब ये कह रही है कि हमने हर राज्य को इतनी डोज दी है कि जो हर इंसान को वो लग सके, और इसीलिए आज रजिस्ट्रेशन भी शुरू हो गया है। काजोल बाकी आपको डिटेल्स बताएंगी किस राज्य में अब तक कितनी डोज जा चुकी हैं और कितनी डोज और केंद्र सरकार से आने वाले कुछ दिनों में और राज्यों को दी जाएंगी।
बिल्कुल पारुल, और इसे समझने के लिए हमें केंद्र सरकार से शुरुआत करनी होगी क्योंकि जो सारा जिम्मा है वो केंद्र के हाथों में है। केंद्र ने कहा है कि राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के पास एक करोड़ वैक्सीन अभी बची है। अगले तीन दिन में 80 लाख डोज और पहुंच जाएगी। इसके अलावा भारत सरकार की तरफ से 15 करोड़ पैंसठ लाख से ज्यादा वैक्सीन मुफ्त मिली है, जो कि अभी साठ साल से ऊपर वाले लोगों को लगी है और कुछ ऐसे हैं पैंतालीस साल से ऊपर वाले, उन लोगों को लग चुकी है। केंद्र सरकार ने यह भी कहा है कि अभी राज्यों ने कुछ कुल 14 करोड़ से ज्यादा डोजेस का इस्तेमाल कर लिया है और 80 लाख बची जो डोज है वो तीन दिन के अंदर राज्य को मिल जाएगी। यानी कि तीन दिन के अंदर हम देखें तो दो तारीख भी आ जाएगी पारुल, और दो तारीख से वैक्सीन जो है 18 साल से ज्यादा के जो लोग हैं उन सभी को लगेगी। रजिस्ट्रेशन का जिक्र आप पारुल लगातार करें, मैं आगे बढ़ूं उससे पहले बता दूं कि रजिस्ट्रेशन को लेकर जो हमने देखा है कि लोग जो हैं काफ़ी भारी संख्या में रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं। हर कोई चाह रहा है कि जल्दी से जल्दी जो वैक्सीन है उन्हें लग जाए, पहले ही दिन उन्हें वैक्सीन लग जाए। होड़ मच रही है, लेकिन ऐसी भी होड़ नहीं मचानी है क्योंकि वैक्सीन जो है वो हर किसी को लगेगी, ऐसा नहीं है कि कोई बच जाएगा या छूट जाएगा। इसके अलावा कई राज्यों ने, आपने भी जिक्र किया था पारुल कि कई राज्य ऐसे हैं जो कह रहे हैं कि हमारे पास डोजेज नहीं बची हैं, तो केंद्र सरकार इस पर क्या कहती है वो मैं दर्शकों को बता रही हूँ। कई राज्यों को चिट्ठी लिखी गई है और वैक्सीन के स्टॉक का इस्तेमाल किस तरह से किया जाए कि 18 साल से जो ज़्यादा लोग हैं जिनको अब वैक्सीन लगेगी उनको नई सप्लाई मिल सके, केंद्र की तरफ से कहा जा रहा है। और सीधे वैक्सीन जो मिल रही है, यानी कि सीधे जो इंस्टीट्यूट से मिल रही है, चाहे हम सीरम इंस्टीट्यूट की बात करें, वहां से जो सीधे राज्य सरकारों को मिल रही है उसका इस्तेमाल 18 साल से ज़्यादा लोगों को जो वैक्सीन लगेगी उसमें किया जाना चाहिए। केंद्र की तरफ से ये भी कहा गया है कि वैक्सीन 45 साल से ज्यादा वालों को लगे, यानी कि जो केंद्र की तरफ से वैक्सीन मिल रही है राज्य सरकारों को। देखिए इसे हम दो तरीके से समझ सकते हैं। एक वैक्सीन की जो डोज है वो सीधे इंस्टीट्यूट से राज्य सरकारों को मिल रही है, एक तरफ केंद्र सरकार की तरफ से डोजेज जो हैं वो राज्य सरकारों को पहुंचाई जा रही है। तो वो जो केंद्र सरकार की तरफ से पहुंचाई जा रही है वो 45 साल से ज्यादा के जो लोग हैं, जो कि अब तक हो रहा है, हम देख रहे हैं कि पहली डोज जो है वो लग चुकी है करोड़ों लोगों को, उन्हें लगे। कई राज्यों ने अपनी परेशानियां गिनाई हैं, जिसमें राजस्थान के स्वास्थ्य मंत्री रघु शर्मा ने कहा है कि 18 से 45 उम्र के बीच कुल उनके पास जो जनसंख्या है वो 3 करोड़ से ज्यादा की है। 7 करोड़ वैक्सीन की उन्हें जरूरत है, 3 करोड़ से ज्यादा की बुकिंग वो कर चुके हैं, लेकिन इंस्टीट्यूट 15 मई से पहले देने की बात कह रहा है कि 15 दिन से पहले नहीं मिलेगी। तो वैक्सीन कैसे शुरू की जाए, ऐसे इनके सवाल है।
बिल्कुल काजोल, आप राज्य बिल्कुल राजस्थान की आप बात कर रहे हैं और इसीलिए राजस्थान सरकार ने ये फैसला लिया है कि उनके पास डोजेज नहीं है, डोज कम है और इसीलिए वो 18 साल से सभी ऊपर के उम्र वाले लोगों को 15 तारीख के बाद यानी कि 15 मई के बाद वैक्सीन लगना शुरू होगा।
बिल्कुल। इसके अलावा अगर महाराष्ट्र के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे की मैं बात करूं पारुल, तो दोनों कंपनियों से उन्होंने संपर्क किया है, तो उनका कहना है 12 करोड़ उन्हें डोजेज चाहिए, लेकिन जवाब नहीं मिल पा रहा है। ऐसे में 1 मई से वैक्सीनेशन पर वो संशय बना रहे हैं। लेकिन ये कहीं ना कहीं मैं कहूं तो गलत होगा, जब केंद्र सरकार आश्वासन दे रही है तो शायद राज्य सरकारों को डरने की या इससे परेशान होने की जरूरत नहीं है, लेकिन ये डर है क्योंकि वैक्सीनेशन बड़े पैमाने पर शुरू होने वाला है, महाअभियान इसकी शुरुआत होने वाली है, तो इसलिए डर बनता है और जो अपनी मांगे हैं वो केंद्र सरकार के सामने राज्य सरकारें रख रही हैं। पंजाब, छत्तीसगढ़ ने भी इस वक्त वैक्सीन ना मिलने की बात कही है और किस राज्य में कितना स्टॉक है वो भी हम बता देते हैं कि किल्लत की शिकायत पर केंद्र सरकार ने कहा है कि महाराष्ट्र को 1 करोड़ से ज्यादा डोजेज दी गई हैं, जिनमें से 1 करोड़ से ज्यादा का इस्तेमाल वो कर चुके हैं, जिनमें से 9 लाख से ज्यादा उनके पास डोजेज अभी बची हैं।
बाकी अगले तीन दिन में मिल जाएगी। यानी कि अभी अब घबराने की जरूरत नहीं है, पैनिक होने की जरूरत नहीं है, चीजें जो हैं वो अब सुटेबल होती हुई नजर आ रही है क्योंकि केंद्र सरकार लगातार आश्वासन दे रही है। इसके अलावा अगर मैं एक टैली का जिक्र करूं तो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगी कि दिल्ली में अब तक चौंतीस लाख से ज्यादा वैक्सीन जो है मिली है, जिसका इस्तेमाल इकतीस लाख लोगों तक हुआ है और बची हुई तीन लाख वैक्सीन है अभी, और अगले तीन दिन में तीन लाख से ज्यादा वैक्सीन उन्हें मिल जाएगी। इसके अलावा राजस्थान की मैं बात करूं तो तीन लाख उनके पास अभी वैक्सीन की डोजेस बची हैं, चार लाख और मिलेंगी तीन दिन में। यूपी में दस लाख से ज्यादा बची हुई हैं, ग्यारह लाख उन्हें मिलने वाली है अगले तीन दिन में। गुजरात में छह लाख बची हैं और पांच लाख उन्हें अगले तीन दिन में मिलेगी। बंगाल में एक करोड़ वैक्सीन जो है बंगाल को मिली है, चार लाख अभी उनके पास बची है और चार लाख अगले तीन दिन में उन्हें मिल जाएगी। एक मई से महाअभियान की शुरुआत होने जा रही है। पंद्रह करोड़ वैक्सीन की डोज जो है वो देश की जनता को लग चुकी है। आप सोचिए कि कितने बड़े स्तर पर भारत ने वैक्सीनेशन की शुरुआत की है और एक बार फिर से इस महाअभियान की शुरुआत करने जा रहा है भारत। हर दिन तीस लाख डोजेज लग रही हैं। दो राज्यों ने वैक्सीन मुफ्त लगाने का ऐलान किया है पारुल। ऐसे में जब वैक्सीन की किल्लत है और मुफ्त में जब डोजेज लगेंगी तो आप सोचिए कि जब जनता इसके लिए रजिस्ट्रेशन कितने बड़े पैमाने पर करेगी।
बिल्कुल, वो कुछ घंटों में ही पता चल जाएगा काजोल।
बिल्कुल हाँ। इसके अलावा कहाँ पर आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, क्योंकि रजिस्ट्रेशन जो है ओपन हो चुके हैं चार बजे से। कोविन पोर्टल पर, आरोग्य सेतु पर आप जाकर रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। रजिस्ट्रेशन के बाद वैक्सीनेशन की तारीख, जगह, अस्पताल का नाम आपको पता चल जाएगा। कोरोना पर पारुल कुछ फैक्ट्स हैं जो लोगों को क्लियर करने जरूरी हैं, क्योंकि आज jankibaat में हम वैक्सीनेशन पर ही बात कर रहे हैं, महाअभियान पर बात कर रहे हैं, तो इस पर अगर बात ना हो तो थोड़ा सा कहीं ना कहीं बेईमानी हो सकती है। बिना रजिस्ट्रेशन वैक्सीन किसी को नहीं लगेगी। ये सुन लीजिए ध्यान से कि अगर आप बिना रजिस्ट्रेशन के जाते हैं किसी अस्पताल में और वैक्सीन लगाने की जिद करते हैं तो ऐसा मत करिएगा, क्योंकि बिना रजिस्ट्रेशन के आपको वैक्सीन की डोज नहीं लगेगी। इसके अलावा गंभीर लक्षणों से बचने में हंड्रेड परसेंट वैक्सीन जो है वो कारगर है। कुछ रिपोर्ट्स और एक्सपर्ट्स इसका दावा कर रहे हैं, चाहे वो कोविशील्ड हो चाहे वो कोवैक्सीन हो। इस संशय में मत रहिएगा कि कोवैक्सीन ज़्यादा बेहतर है या फिर कोविशील्ड ज़्यादा बेहतर है। हालांकि कुछ एक्सपर्ट्स और अमेरिकी एक्सपर्ट्स ये कहते हैं कि कोविशील्ड जो है, जो भारतीय वेरिएंट है छह सौ सत्रह, उसको भी बेअसर कर रहा है। हालांकि इस पर अभी पूरी तरह से केंद्र का थप्पा नहीं लगा है, इसलिए अभी हम यही कह रहे हैं कि दोनों वैक्सीन आपके लिए जरूरी है। इसके अलावा पैंतालीस से जो ज़्यादा वाले लोग हैं जिन पर केंद्र का असर, केंद्र का हक होगा, और 18 साल से जो 44 साल के बीच में जो लोग हैं उस पर राज्य सरकार के नियम चलेंगे। समझिए इस चीज को कि केंद्र सरकार का जो पूरा पूरा असर रहेगा वो 45 साल से ऊपर वाले लोगों पर रहेगा, यानी कि जो वैक्सीन की जिम्मेदारी होगी पारुल वो केंद्र सरकार की होगी। इसके अलावा जो 18 से 44 साल के बीच में जो लोग हैं उसकी जिम्मेदारी राज्य सरकार की होगी। राज्य सरकार जैसे वैक्सीन लगवाना देना चाहती है वैक्सीनेशन वैसे देगी। इसके अलावा दोनों डोज एक ही वैक्सीन के जरूरी हैं, बदल नहीं सकते हैं। पारुल, ये मिथ है, हमने सोशल मीडिया पर देखा है, अपने आसपास मैंने कुछ लोगों से पूछा तो उनका ये कहना है कि हमने कोविशील्ड लगवाई है, लेकिन अगली बार जब हमारा नंबर आएगा 45 दिन बाद तो हम कोवैक्सीन लगवाएंगे।
बिल्कुल काजोल, और इसीलिए देखिए लोग ज़्यादातर ये समझ नहीं रहे हैं कि वो लोग एक ही तरफ भागते हुए नजर आ रहे हैं कि कोवैक्सीन लगवाएं या कोविशील्ड लगवाएं, क्योंकि ज़्यादातर लोग ये मान रहे हैं कि कोवैक्सीन सबसे ज़्यादा असरदार है, इसीलिए बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि कोवैक्सीन ही हम लगवाएंगे कहते नजर आ रहे हैं। लेकिन देखिए समझने की बात सबसे ज़्यादा ये है कि दो वैक्सीन बनाई गई है तो दोनों ही असरदार हैं, ऐसा नहीं है कि कोवैक्सीन कुछ ज़्यादा काम करेगी और कोविशील्ड नहीं करेगी। तो ऐसे आप जिद पर नहीं अड़िएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे कहते नजर आ रहे हैं कि हम तो कोवैक्सीन लगवाएंगे जब एक तारीख से वैक्सीनेशन अभियान शुरू होगा, लेकिन ये बात सही नहीं है, क्योंकि अगर बहुत सारे लोग एक ही वैक्सीन पर भरोसा करेंगे और एक ही वैक्सीन की तरफ लगाने की होड़ मचाएंगे तो शॉर्टेज हो जाएगी बहुत सारे, और कोविशील्ड की जो डोजेस बनी हुई हैं वो कहीं ना कहीं खराब होती नजर आएंगी अगर ऐसा बहुत सारे लोग करेंगे कि कोवैक्सीन लगवाएं।
शॉर्टेज हो सकती है, बिल्कुल।
तो ऐसा नहीं है, क्योंकि देखिए बहुत ही स्टडी करके सब कुछ करके दोनों वैक्सीन बनवाए बनाई गई है और दोनों जी बिल्कुल बिल्कुल, तो बहुत सारे लोग जो ऐसे कह रहे हैं तो बिल्कुल नहीं सोचेगा, आपको जो भी वैक्सीन लगने के लिए मिल रही है, क्योंकि देखिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इस समय ये है कि किसी भी तरह आपको वैक्सीन लग जाए।
और भारत सरकार ने दोनों को परमिशन दी है, दोनों पर मुहर लगाई है।
अगर आप उसमें भी चॉइस करेंगे तो वो गलत बात है, क्योंकि दोनों ही वैक्सीन असरदार है। सबसे ज़्यादा ज़रूरी इस समय वैक्सीन लगवाना है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं वो यही परेशान है कि हम किस तरह से वैक्सीन लगवाएं। इसीलिए देखिए रजिस्ट्रेशन कराएं आप, आज चार बजे से रजिस्ट्रेशन शुरू हो गए हैं। अब एक तारीख के बाद आपको जब रजिस्ट्रेशन कराया होगा बहुत सारे लोगों ने, या जो कराएंगे आगे, उन लोगों को डेट और जगह जो है टाइम मिल जाएगा, उसी डेट पर उसी टाइम पर जाके आप वैक्सीन लगवा सकते हैं। क्योंकि काजोल जिस तरह से ये कोरोना की दूसरी लहर बढ़ रही है, इसीलिए वैक्सीनेशन अभियान जो है तेज किया गया है, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को वैक्सीन जो है टाइम पर लग जाए, जल्दी से जल्दी लग जाए और ये कोरोना का संक्रमण जो है ये कम हो जाए। क्योंकि जी
बिल्कुल पारुल, एक और चीज़ यहाँ पर है कि कुछ लोग घबरा रहे हैं वैक्सीन लगवाने से पहले, क्योंकि अभी तक नौजवानों में वैक्सीन वैक्सीन नहीं लगी थी, क्योंकि प्रक्रिया नहीं थी।
बिल्कुल।
एक जो फॉर्मेट था वो ये था कि पहले 60 साल से ज़्यादा लोगों को लगेगा, फिर 45 साल से ज़्यादा लोगों को, फिर नौजवान की बारी आएगी। लेकिन अब वो बारी आ चुकी है, अठारह साल से जितने भी वयस्क हैं उन सभी को वैक्सीन लगेगी। लोगों के अंदर मिथ है कि वैक्सीन उन्हें लगती है तो उन्हें कुछ हो ना जाए। क्या आप समझा सकते हैं कि उन्हें किस तरह से अपने आप को पूरी तरह से तैयार रखना है वैक्सीन लगवाने से पहले, क्या खाना है क्या नहीं खाना है, हेल्थ पर कितना ध्यान देना है, अगर आप गंभीर बीमारी से जूझ रहे हैं तो आप आपको वैक्सीन लगवानी है नहीं लगवानी है, प्रेग्नेंट जो लेडी है उन्हें वैक्सीन लगवानी है नहीं लगवानी है। एक मिथ बहुत सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था कि अगर आप के पीरियड्स जो है, मेंस्ट्रुएशन की मैं बात कर रही हूँ, अगर वो वैक्सीनेशन की डेट से पाँच दिन पहले या पाँच दिन बाद है तो आप वैक्सीन मत लगवाइए।
जी।
हालांकि ये फैक्ट जो है वो फेक साबित हुआ था, लेकिन ऐसी फेक चीज़ें सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा फैल रही हैं। क्या आप समझा पाएंगे कि उन्हें क्या करना चाहिए और क्या नहीं?
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। देखिए काजोल, जो ऐसे तमाम दावे किए जा रहे हैं सोशल मीडिया पर, कहीं ना कहीं कुछ सही है कुछ गलत है, लेकिन सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो है वो ये है, जब भी आप वैक्सीन लगवाने जाएं, अपने घर से निकले तो अपने घर से खा पी कर ही निकले, यानी कि आपका पेट उस समय भरा होना चाहिए और वैक्सीन लगवाने के आने के बाद भी आपको खा लेना चाहिए कुछ। भूखे पेट आपको वैक्सीन नहीं लगवानी। और आपको किसी भी तरह की कोई परेशानी है, कोई दिक्कत है, चाहे शुगर के पेशेंट है आप, डायबिटीज़ आपको है या फिर ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, तो सबसे पहले वैक्सीन लगवाने से पहले अपने डॉक्टर से संपर्क कर लें कि क्या हम अब वैक्सीन लगवा लें। क्योंकि देखिए कई रिपोर्ट्स में काजोल ऐसा भी किया जा, कहा जा रहा था कि जो डायबिटीज़ है जिनको या ब्लड प्रेशर है, उन लोगों को दो तीन दिन पहले वैक्सीन लगवाने से दो तीन दिन पहले अपनी दवाइयां बंद करनी पड़ेंगी, फिर आप वैक्सीन लगवा सकते हो। तो देखिए उन लोगों के लिए ये सलाह है कि आप अपने डॉक्टर से कंसर्न करें इस बारे में और उन्हें बताएं कि इस डेट को हमारे वैक्सीन लगवानी है हमें, और तो हम अब क्या करें और उससे पहले हमें क्या क्या फॉलो करना चाहिए। और जिन लोगों के मन में ये सवाल है कि वैक्सीन लगवाने के बाद क्या होगा, तो देखिए उनके लिए मेरा जवाब ये है कि जो लोग डर रहे हैं कि वैक्सीन लगवाकर कुछ हो तो नहीं जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। हाँ ये ज़रूर है कि अगर आप वैक्सीन लगवा के आएंगे तो हो सकता है आपको फीवर हो जाए और फी बिल्कुल साइड इफेक्ट हो सकते हैं, फीवर हो सकता है, आपको बॉडी पेन हो सकता है, थकावट हो सकती है, आपको बहुत रेस्टलेस फील आप कर सकते हैं, तो उससे घबराने की ज़रूरत नहीं है।
हल्के साइड इफेक्ट्स हो सकते
आप अपने किसी भी डॉक्टर से संपर्क करिए और उन्हें बताइए कि हमने वैक्सीन लगवाई है, उसके बाद हमें हल्का हल्का ये फील हो रहा है, ये साइड इफेक्ट्स हमें दिख रहे हैं, तो उसके बाद जो भी दवाई आपका डॉक्टर आपको देगा तो वो आप लेंगे और एक यकीन मानिए एक या दो दिन में आप बिल्कुल फिट हो जाएंगे और आप पहले जैसा महसूस करने लगेंगे। तो ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं है, क्योंकि बहुत सारे लोग घबरा रहे हैं और युवा सबसे ज़्यादा घबरा रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे केसेज ऐसे आए थे कि वैक्सीन लगवाने के बाद कई लोगों की जान चली गई थी। लेकिन देखिए उन लोगों की जान इसलिए नहीं गई थी कि वैक्सीन लगवाई थी, उन लोगों को पहले से भी कोई किसी भी तरह की दिक्कत थी या बीमारी थी, इस वजह से उन लोगों की भी जान गई। तो घबराइए मत, वैक्सीन जरूर लगवाइए और कहीं ना कहीं जो आपको किसी भी तरह के साइड इफेक्ट दिख रहे हैं या परेशानी हो रही है तो अपने डॉक्टर से कंसर्न करिए।
और इसके अलावा जो संशय लगातार बना हुआ है राज्य सरकारों का कि वैक्सीन की डोजेस खत्म होने जा रही है, लेकिन केंद्र सरकार पूरा भरोसा दे रही है, तो केंद्र सरकार पर हमें भरोसा करना है कि वैक्सीनेशन का जो महाअभियान है वो पूरी तरीके से पूरा होगा और हम वाकई कोरोना पर जीत हासिल कर सकते हैं, क्योंकि हमने पोलियो जैसी जो बीमारी है उस पर जीत हासिल की है। इसलिए उम्मीद हम करते हैं कि जिस तरह से हमने पोलियो को हराया है हर साल अभियान चलाकर, वैसे हम कोरोना को भी जल्द ही हराएंगे। फिलहाल ये दूसरी लहर है, डरने की ज़रूरत नहीं है, पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, संभालिए, दूसरों को संभालिए और अपना ध्यान रखिए, यही सबसे ज़्यादा फिलहाल ज़रूरी है। वैक्सीन ज़रूर लगवाइए। एक बार फिर से हम कह रहे हैं कि वैक्सीनेशन जो महाअभियान है इसमें सरकार की मदद करें और आप देश के जिम्मेदार नागरिक हैं तो कर्तव्य निभाइए अपना। फिलहाल के लिए इतना ही, कल फिर लौटेंगे किसी और मुद्दे के साथ, तब तक आप बने रहिए News World India के साथ।